Hi guys, welcome to Deep Electronics Lab. आज की ये वीडियो जानकारी से भरपूर होने वाला है। अगर आप एक इलेक्ट्रॉनिक्स टेक्नीशियन हो, टीवी रिपेयरिंग का काम करते हो, तो इस वीडियो के ज़रिए आपको इतना जानकारी मिलेंगे आज तक आपको किसी दूसरे वीडियो को नहीं मिला होगा। क्योंकि ये जो आप सैमसंग टीवी देख रहे हो 24 इंच का, इसका मेन मदरबोर्ड ख़राब हो चुका है और कस्टमर को बताया कि अगर सेम मदरबोर्ड अगर आप लगाओगे तो लगभग 2000 के आसपास पड़ जाएगा। लेकिन कस्टमर ने बताया है कि हमें उतना पैसे से नया बोर्ड नहीं लगवाना है या जो सेम टू सेम बोर्ड नहीं लगवाना है, हमें चाइना वाला जो you eleven board होता है उसको आप लगा के दे दीजिए ताकि हमारा खर्चा आधा हो जाए। इसलिए हमने डिसाइड करा हूँ, ये जो आप you eleven type का यूनिवर्सल मदरबोर्ड देख रहे हो, चाहे वो किसी भी नंबर का क्यों ना हो, इस टाइप का मदरबोर्ड इस वाली टीवी के अंदर या इस टाइप का टीवी के अंदर 24 inch TV के अंदर कैसे लगाया जाता है, आज के इस वीडियो के जरिए आपको प्रैक्टिकली वन बाय वन दिखाऊंगा। ये एक्चुअली एक एक कोर्स टाइप का होने वाला है और ट्रेनिंग टाइप का होने वाला है, क्योंकि इस बोर्ड को इंस्टॉल करने के लिए हम इसके अंदर जो S M P S power supply लगा हुआ है, इसी S M P S power supply को इस्तेमाल करने वाला हूँ। उसके साथ ही साथ यहाँ पे जो बैकलाइट ड्राइविंग सेक्शन लगा हुआ है, ये भी हम इसका ही इस्तेमाल करने वाला हूँ। सिर्फ मैं यही वाला बोर्ड को इसके अंदर इंस्टॉल करूँगा, जिसके मदद से हमारा खर्चा बहुत ही कम हो जाएगा। जहाँ पे दो हज़ार रुपीज़ खर्चा हो रहा था, वहाँ पे आधा हो जाएगा खर्चा हमारा। कस्टमर के हिसाब से मैं बात कर रहा हूँ, अगर टेक्नीशियन के हिसाब से बात करूँ तो ये और भी कम हो जाएंगे, क्योंकि इसके अंदर हमें सिर्फ यही वाला बोर्ड को इंस्टॉल करना है, ना ही इसके साथ कोई पावर सप्लाई हमें लगाना पड़ेगा, ना ही कोई बैकलाइट ड्राइवर। अगर इसके अंदर कॉम्बो मदरबोर्ड लगा हुआ रहता तो इसके अंदर हमें तीन अलग अलग चीज़ें लगाना पड़ता और इसके जगह पे हमें कॉम्बो मदरबोर्ड को लगाना पड़ता। तो चलिए इस वाली बोर्ड को इस टीवी के अंदर इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले जो हमें जरूरत पड़ेगी वो एलवीडीएस केबल। इसके अंदर जो मदरबोर्ड लगा हुआ है ना, इस मदरबोर्ड को मैं बाहर निकालता हूँ और निकाल के इसके बारे में थोड़ा सा चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, क्योंकि इस वाली मदरबोर्ड का जो मेन आईसी है वो मेन आईसी खराब हो चुका है और मार्केट से अगर मेन आईसी अगर हम लेने जाएंगे तो उसका ही प्राइस लगभग 1500 से आसपास पड़ जाएगा। इसलिए हमारे पास इसका विकल्प जो रास्ता होता है वो है हमारा यूनिवर्सल बोर्ड लगाना या कोई पुराना इस टाइप का बोर्ड को लगाना है। तो पुराना बोर्ड अगर इस टाइप का लगाने जाएंगे तो खर्चा ज़्यादा पड़ जाएंगे, अकॉर्डिंग टू अगर हम इसको इंस्टॉल करेंगे तो उससे भी ज़्यादा। तो देखिए इस वाली बोर्ड के अंदर जो एलवीडीएस केबल लगा हुआ था वो कुछ इस टाइप का लगा हुआ था, जिसको हम फ्लेक्स केबल भी बोल सकते हैं। तो ये फ्लेक्स केबल इसके अंदर लगा हुआ था। अभी ये केबल है ना वर्किंग कंडीशन में है, तो ये अपने पास रख लूँगा। इन फ्यूचर में अगर कोई इस टाइप का टीवी आएंगे जिसके अंदर ये वाली एलवीडीएस केबल ख़राब रहेंगे तो उसके अंदर लगा दूंगा, और हो सके तो मैं अपने वेबसाइट पर इसको ऐड कर दूंगा। जिसको भी ये ओरिजिनल सैमसंग का एलवीडीएस पत्ता चाहिए वो आप हमारे वेबसाइट से ले सकते हो। अभी के लिए मैं इसको रखता हूँ साइड में और इसको भी रखता हूँ मैं साइड में, और इसके जगह पे मैं लेकर आता हूँ ये देखिए ये वाला एलवीडीएस केबल। मैं इसी वाला एलवीडीएस केबल को क्यों लिया हूँ, इस एलवीडीएस का खासियत देखिए कि एक साइड हमारा यूनिवर्सल बोर्ड के अंदर लग जाएंगे और दूसरा हमारा इस पैनल के अंदर लग जाएंगे। ये पैनल हमारा दो नंबर का है, जो कि 12 वोल्ट का पैनल है और इसका पावर सप्लाई है ये राइट साइड में है, इसलिए हमने ये एलवीडीएस केबल राइट साइड जो रेड वायर है ना पावर सप्लाई ये लिया हूँ। अगर इसका power supply side left side में होता, इसके जगह पे हमें ये वाली एलवीडीएस केबल को लगाना पड़ता, जिसका लेफ्ट साइड में इसका पावर साइड दिया हुआ है। लेकिन ये हमारा पैनल राइट साइड का है, इसीलिए हमें ये वाली एलवीडीएस केबल को चूज करना पड़ेगा। अब हम क्या करेंगे कि कनेक्शन करेंगे। कनेक्शन करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ये जो बोर्ड देख रहे हो ना, इस बोर्ड के साथ ये जो पावर सप्लाई है, इस पावर सप्लाई के साथ तीन कनेक्शन करना पड़ेगा। सिर्फ और सिर्फ तीन ही कनेक्शन करना पड़ेगा, ज्यादा कुछ कनेक्शन नहीं करना पड़ेगा। तो इसका कनेक्शन करने के लिए मैं यहाँ पे तीन वायर को पहले से ही काट के रखा हूँ। यहाँ पे देखिए, एक रेड, एक ब्लैक और एक ग्रीन। ये तीन वायर को हम कहाँ पे लगाएंगे एक बार दिखा देता हूँ। देखिए इस वाली यूनिवर्सल मदरबोर्ड के पीछे यहाँ पे कुछ चीज लिखा हुआ है। ये जो रेड जंपर आप दिख रहे हो कनेक्टर, इसके पीछे लिखा हुआ है 12 वोल्ट, ग्राउंड और इनेबल। ऑन ऑफ भी किसी किसी बोर्ड के ऊपर लिखा रहता है। यहाँ पे ऑन लिखा हुआ है ओ एन और 12 वोल्ट और ग्राउंड। तो ब्लैक वाला वायर को हम ग्राउंड के साथ कनेक्शन करेंगे, रेड वाला वायर को हम 12 वोल्ट के साथ कनेक्शन करेंगे। ये जो ब्लू वाला वायर है, इस ब्लू वाला वायर को ऑन सिग्नल के साथ हम कनेक्ट करेंगे। ये क्या करेगा कि जब भी हम इस टीवी को स्टैंड बाय से रिलीज करूंगा, उस समय हमारा बैकलाइट जलना चाहिए, उसके आगे बैकलाइट नहीं जलना चाहिए, इसलिए हम ये वाली वायर को इस्तेमाल करेंगे। अब यहाँ पे बात ये आ जाती है कि ये तीन कनेक्शन हमारे इस बोर्ड के साथ तो हो गया, अब बाकी इस पावर सप्लाई के साथ हम कैसे करेंगे। इसके लिए सबसे पहले मैं इन तीन कनेक्शन को इस बोर्ड के साथ कनेक्ट कर देता हूं, उसके बाद मैं आपको इस पावर सप्लाई के साथ कनेक्शन करके दिखाता हूं। बहुत ही ईजी है। और लास्ट में आपको दिखाऊंगा कि इस वाली बोर्ड को इसका जो फ्रेम है ना, उस फ्रेम के साथ कैसे अटैचमेंट किया जाता है, क्योंकि यूट्यूब पर आपको बहुत सारे वीडियोस ऐसा देखने को मिल जाएंगे। ये वाली बोर्ड को तो इंस्टॉल करके आप दिखा देगा, लेकिन इसको फ्रेम के साथ कैसे अटैचमेंट करना है, कैसे इसको फाइनल फिनिशिंग टच देना है ना, वो आपको कोई नहीं दिखाता है, जो कि आपको आज के इस वीडियो के जरिए वो भी देखने को या मिलने वाला है। चलिए मैं तीन कनेक्शन यहाँ पे कर देता हूँ। ये तीन हमारा कनेक्शन तो हो चुका है। एक बार आपको नज़दीकी से दिखाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे देखिए तीन कनेक्शन हमने कहाँ कहाँ पर कैसे करा हूँ, एक बार देख लीजिए। मैं जूम करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए रेड वाला वायर को हमने 12 वोल्ट के साथ जोड़ दिया हूँ, ब्लैक वाले को हम ग्राउंड के साथ जोड़ दिया हूँ, और जो ऑन लिखा हुआ था वहाँ पे हमने ये ब्लू वाला वायर को जोड़ दिया हूँ। अब चलिए हमारा जो इसके अंदर power supply S M P S लगा हुआ है ना, ये वाली एस एम पी एस को मैं बाहर निकालता हूँ। और जो बैकलाइट चलाने के लिए बैकलाइट ड्राइवर सेक्शन है, वहाँ पे हमें कोई भी छेड़खानी करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसके अंदर पहले से वो कनेक्शन करा हुआ है, तो हमें ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेंगे। अब ये वाली जो केबल है ना, बोर्ड के साथ ये पावर सप्लाई का कनेक्शन करा हुआ था, इसका भी हमें कोई ज़रूरत नहीं, तो इसको मैं निकाल लेता हूँ और रख लेता हूँ, हमारे पास इन फ्यूचर में काम आएंगे। तो जहाँ पे ये वाला कनेक्टर लगा हुआ था, जो मदरबोर्ड के साथ कनेक्शन करा हुआ था ना, ठीक उसके पीछे अगर हम यहाँ पे देखने जाएंगे, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ, यहाँ पे कुछ चीज़ें है ना देखने को मिल जाएंगे। अगर आपको कैमरे के ज़रिए आपको समझ में नहीं आ रहा है कि कहाँ पे कौन सा चीज़ लिखा हुआ है, तो मैं इसका माइक्रोस्कोप के ज़रिए इसका कैमरे का जो भी लिखा हुआ है ना वो हम फोटो खींचेंगे। उसके बाद हम अपने वेबसाइट पर dipelectronicslab.com वहाँ पे अपलोड कर दूंगा। तो वहाँ पे जाके आप सिंपली इसका जो है ना कहाँ पे कौन सा कनेक्शन कर रहे हैं वो पिक्चर आप डाउनलोड कर लीजिए। उसके बाद अपने फ़ोन पे या लैपटॉप पे या कंप्यूटर पे सेव करके रख लीजिएगा, ताकि इन फ्यूचर में आपको बहुत ही काम आए। तो यहाँ पे देखिए आपको दो तीन पॉइंट ऐसा मिल जाएंगे जो कि हमें कनेक्शन करना पड़ेगा। तीन पॉइंट हमें ढूंढना पड़ेगा, एक ग्राउंड, एक पॉजिटिव, एक पावर सप्लाई इनेबल के लिए और ऑन के लिए, वो तीन कनेक्शन हमें ढूंढना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए पहले से यहाँ पे कनेक्शन करा हुआ है, यहाँ पे देखिए कुछ एरो सिंबल यहाँ पे दिया हुआ है। तो ये हो गया हमारा नेगेटिव के लिए, यानी कि जो हमारा ग्राउंड है ना वो हमारा ग्राउंड के लिए ये वाला सेक्शन हो गया। और अगर हम इसके पीछे देखने जाएंगे, यहाँ पे जो कैपेसिटर दिख रहा है ना आपको, इस कैपेसिटर के नेगेटिव और पॉजिटिव के साथ आप अपने 12 वोल्ट का जो भी पॉजिटिव और नेगेटिव पिन है ना वायर से वो आप जोड़ दीजिए। तो अगर हम इसका कैपेसिटर का इस साइड नेगेटिव है तो हम क्या करेंगे कि यहाँ पे हम नेगेटिव जोड़ देंगे, माइनस, और प्लस जो है ना प्लस हम यहाँ पे जोड़ देंगे, तो प्लस माइनस हो गया दोस्तों। अब बात कर लेंगे कि हम इनेबल सिग्नल कहाँ से देंगे। अगर हम इसको उल्टा करेंगे तो यहाँ पे देखिए पी डब्ल्यू आर यानी कि पावर ऑन ऑफ के लिए यहाँ पे एक जंपर लगा हुआ है। अगर इसको उल्टा करेंगे तो यहाँ पे देखिए एक एरो सिंबल दिया हुआ है, और ये एरो सिंबल का मतलब ये है कि यहीं पे हमारा इनेबल के लिए ऑन ऑफ पावर इनेबल के लिए यहाँ पे हमें कनेक्शन जोड़ना पड़ेगा। तो ये यहाँ पे भी मैं मार्किंग कर दिया हूँ। और अब हमें क्या करना है कि हमने ये जो तीन वायर्स को निकाला हूँ, पॉजिटिव और नेगेटिव, पॉजिटिव नेगेटिव क्या करेंगे कि इस पावर सप्लाई के ये इस कैपेसिटर्स के साथ जोड़ देंगे पॉजिटिव नेगेटिव को, और जो पावर सप्लाई इनेबल के लिए जो हमने ब्लू वाला वायर को लगाया था वो ब्लू वाला वायर हम यहाँ पे लगा देंगे। चलिए तीन कनेक्शन मैं कर लेता हूँ और उसके बाद मैं आपको आगे का आपको स्टेप्स है ना वो आपको बताता हूँ। चलिए अब नज़दीकी से एक बार देख लीजिए कि हमने कनेक्शन कहाँ पे करा हूँ, जहाँ पे आपको बताया वहीं पे करा हूँ या किसी दूसरी जगह पे मैंने कर दिया हूँ। देखिए जहाँ पे बताया था कि मैं यहाँ पे ग्राउंड को कनेक्शन करेंगे, ग्राउंड हो गया और पॉजिटिव का कनेक्शन यहाँ पे कर दिया और इनेबल का कनेक्शन यहाँ पे कर दिया। अब मैं क्या करता हूँ कि इसको जहाँ पे लगा हुआ था ये हमारा पावर सप्लाई, वहाँ पे मैं इसको सेट कर देता हूँ ताकि आगे की हमारा जो काम है ना वो करने में आसानी हो जाए। अब इसके अंदर मैं लगा देता हूँ स्क्रू को। चलिए कनेक्शन हो चुका है। अब बारी आते हैं कि हमारा ये जो एलवीडीएस केबल है, इस एलवीडीएस केबल को लगाना पड़ेगा। सिंपली क्या करेंगे कि जहाँ पे एलवीडीएस कनेक्टर दिया हुआ है, मैं इसको जूम आउट कर लेता हूँ। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एलवीडीएस का कनेक्टर दिया हुआ है, तो सिंपली बहुत ही हल्के हाथों के जरिए धीरे धीरे अंदर ढकेल देंगे। यहाँ पे चला गया है। अब क्या करेंगे कि यहाँ पे ये जो एलवीडीएस कनेक्टर का मदरबोर्ड के साथ कनेक्शन है ना, ये हम कर लेंगे। और करने के बाद हमें क्रॉस चेक करना पड़ता है ताकि हमारा जो पैनल है वो सेफ़ पोजीशन में रहे। तो क्रॉस चेक करने के लिए हमारे पास मल्टीमीटर है और आपको पता होगा कि हमेशा इस क्रॉस चेकिंग के लिए मैं अपने मल्टीमीटर का जो कॉन्टिन्यूटी पॉइंट है उसके अंदर मैं सेट करता हूँ और ताकि दो प्रोब एक साथ टच करने के बाद बीप साउंड आए। अब मैं क्या करूँगा कि यहाँ पे जो ग्राउंड है ना, इस ग्राउंड के साथ कनेक्शन करेंगे और ये जो मदरबोर्ड है इस ग्राउंड के साथ कनेक्शन करेंगे। देखिए बीप साउंड आ रहा है, मतलब एक कनेक्शन ग्राउंड का सही हो चुका है। अब हम क्या करेंगे कि एक प्रोब को ग्राउंड के साथ टच करेंगे, दूसरे प्रोब को हम जो यहाँ पे पॉजिटिव पावर सप्लाई है ना पैनल का, उसके साथ टच करेंगे। देखिए कोई बीप साउंड नहीं आ रहा है और यहाँ पे थोड़ा बहुत यहाँ पे आपको वैल्यू देखने को मिल रहा है, मतलब हमारा कनेक्शन बिल्कुल ओके है, कोई भी ग्राउंड के साथ शॉर्टिंग नहीं दिखा रहा है। अब हम इसको और भी टेस्ट करने के लिए इसके अंदर आप पावर देके देखेंगे। यहाँ पे मैं इसको रखता हूँ और इसको पावर देने के लिए मैं यहाँ पे इस एसी कॉर्ड को मैं इस्तेमाल करने वाला हूँ टेस्टिंग के लिए। दोस्तों अभी मैं इसको टेस्टिंग कर रहा हूँ, अभी फाइनल टेस्टिंग नहीं है। उसके बाद मैं इसको सप्लाई देता था और ऑन कर दिया मैंने, इसके अंदर एसी सप्लाई दे दिया हूँ दोस्तों। अब यहाँ पे टेस्टिंग करने के लिए ये जो हमारा कनेक्शन है आईआर का, जो कि रिमोट से काम करेगा, ये मैं अपने यूनिवर्सल मदरबोर्ड के साथ लगा देता हूँ। यूनिवर्सल मदरबोर्ड के साथ लगाने के बाद देखिए ये हमारा रेड इंडिकेटर जल चुका है। अब इसको मैं रिमोट से स्टैंड बाय से रिलीज करता हूँ। रिमोट से स्टैंड बाय से रिलीज करा, अब देखिए हमारा बोर्ड स्टैंड बाय से रिलीज हो चुका है और इसका बैकलाइट अभी तक नहीं जला है, अभी जल गया है। अब मैं इसको दिखा देता हूँ इसको घुमा के, ताकि इसके अंदर आपको पिक्चर वगैरह देखने को मिल रहा है कि नहीं। ये देखिए दोस्तों ग्रीन स्क्रीन आ चुका है, मतलब हम ये कंफर्म हो चुका है कि ये हमारा टीवी का जो कनेक्शन है ना बिल्कुल सही सलामत हो चुका है। अब इसका फाइनल असेंबली करेंगे। हमने इसके अंदर जो मदरबोर्ड को कनेक्शन करा हूँ, ये कनेक्शन हम टीवी के साथ फिट कैसे करेंगे ये दिखाने के लिए आपको और एक कनेक्शन करना पड़ेगा। वो कनेक्शन क्या है, आईआर का कनेक्शन, क्योंकि इसके अंदर ये जो आईआर पहले से लगा हुआ है इसका कोई काम नहीं है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसको मैं निकाल लेता हूँ बाहर। ये देखिए ये मैंने बाहर निकाल लिया हूँ और इसको मैं क्या करूंगा कि अपने वेबसाइट पर ऐड कर दूंगा, ताकि अगर आप में से किसी को भी ये जरूरत है एकदम ओरिजिनल वर्किंग कंडीशन वाला, तो आप हमारे ऑनलाइन स्टोर से ऑर्डर करके ले सकते हो, बहुत ही सस्ते में आपको मिल जाएंगे। अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर ये वाली जो हिस्सा है ना, इस ये वाले हिस्से को मैं यहाँ से खोल लेता हूँ और उसके बाद हम इसको कनेक्शन कैसे करेंगे ना, ये आपको पता चलेगा। यहाँ पे एक छोटा सा, बहुत ही छोटा सा स्क्रू दिया हुआ रहता है, मैं इसको इस तरीके से खोल लेता हूँ। ये देखिए खुल गया है और खुलने के बाद हम इसके अंदर दो चीज फिट करेंगे, एक सेंसर फिट करेंगे, दूसरा इसके अंदर हम लोग इंडिकेटर फिट करेंगे। वो दोनों इंडिकेटर क्या है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो चीज लगा हुआ है ना, इसको मैं इस तरीके से तोड़ देंगे और तोड़ने के बाद ये हम यहाँ पे फिट कर देंगे ताकि जब इसके अंदर कोई कस्टमर को मैं इसको डिलीवर करूँ तो उस समय रिमोट से काम होना चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करूँगा कि ऑफ कैमरा में यानी कैमरा को बंद करके इसके अंदर कैसे हम इसको फिट करेंगे ये आपको दिखा देता हूँ, नहीं तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबी हो जाएंगे। अगर आप इन फ्यूचर में इसके ऊपर डेडिकेटेड वीडियो देखना चाहते हो कि कैसे हम इसके अंदर फिट करेंगे तो आप, आप नीचे कमेंट करके बताइए, मैं उसके ऊपर एक वीडियो भी बना दूंगा। चलिए मैं फिलहाल के लिए कैमरे को बंद करता हूँ दो तीन सेकंड के लिए और उसके बाद चालू करता हूँ फिर। दोस्तों आप इस चीज़ को बहुत ही ध्यान से देखिए क्योंकि ऐसा जानकारी आपको कहीं पर देखने को नहीं मिलेंगे। देखिए हमने क्या करा हूँ कि अलग से दो चीज़ लिया हूँ, एक सेंसर लिया हूँ ये वाला, एक ये वाला एलईडी लिया हूँ जो कि हमारे टीवी के अंदर रहता है, Universal Board के साथ भी मिलता है। तो हमने उसको अगर निकालने जाएंगे तो टाइम भी ज़्यादा लगेगा और वो कई बार टूट भी जाती है जो लेग्स वगैरह, इसलिए हमने अलग से लिया हूँ। और अलग से लेने के बाद हमने कौन सा वायर कहाँ पे जुड़ा हूँ ये देख लीजिए। ये जो सेंसर है ना, I R receiver इसको बोला जाता है, बीच वाला दोनों यानी कि एलईडी और ये सेंसर दोनों का बीच वाला पॉइंट को एक साथ हमने जोड़ दिया हूँ और उसके बाद एक वायर निकाल के हमने ग्राउंड के साथ जोड़ दिया हूँ। यहाँ पे देखिए जहाँ पे एलईडी लगा हुआ था, जो ग्राउंड वाला था ना, वो ग्राउंड के साथ जोड़ दिया हूँ। अब उसके बाद हमने और टोटल चार वायर लिया हूँ, एक ग्राउंड हो गया कॉमन और बाकी चार लिया हूँ। एक तो इस आईआर सेंसर को फाइव वोल्ट देने के लिए हमने क्या करा हूँ, यहाँ से फाइव वोल्ट दे दिया हूँ। यहाँ पे आईआर लगा हुआ था तो आईआर के अंदर भी फाइव वोल्ट आते हैं, तो यहाँ से आईआर के लिए फाइव वोल्ट हमने यहाँ पे लगा दिया हूँ। आईआर का जो, अ, मतलब राइट साइड का लेग होता है ना, पॉजिटिव पावर सप्लाई के लिए होता है, लेफ्ट साइड का आउटपुट होता है। तो हमने इस रिसीवर का सेंसर का आउटपुट हमने जोड़ दिया हूँ यहाँ पे, जो आउटपुट के लिए इस्तेमाल की जाती है। उसके बाद ये जो एलईडी है ना, इस एलईडी का भी दो वायर हमने निकाला हूँ, एक रेड और एक ग्रीन के लिए, और इन दोनों को जहाँ पे एलईडी लगा हुआ था उसके अंदर हमने रेड ग्रीन को लगा दिया हूँ। अब चलिए आपको दिखाता हूँ कि ये वाला जो हमारा कनेक्शन है ना, ये काम कर रहा है कि नहीं, ये भी आपको देखना बहुत ही ज़रूरी है। इसलिए इस बोर्ड को रखता हूँ नीचे ताकि इन यहाँ पे जो है ना मेटल दिया हुआ है, अगर इसके ऊपर रखेंगे तो हमारा बोर्ड शॉर्ट होने का चांसेस रहेगा। तो मैं आपको यहाँ पे इसको रखता हूँ और अब इसके अंदर पावर देता हूँ। जैसे ही इसके अंदर पावर दिया, देखिए रेड लाइट जल चुका है। अब बारी आते है कि इसका रिमोट को टेस्ट करके देखना। ये हमारे पास रिमोट है और रिमोट को मैं इसको दबाता हूँ और जैसे ही दबाया देखिए हमारा ये स्टैंड बाय से रिलीज हो चुका है और रेड लाइट से ये ग्रीन लाइट हो चुका है। अब फिर से मैं इसको स्टैंड बाय में लेकर चलता हूँ, प्रेस करा, अब देखिए स्टैंड बाय से ये नहीं हुआ तो एक बार फिर से दबाता हूँ क्योंकि ये टाइम लेता है। आप देखिए यहाँ पे स्टैंड बाय में आ चुका है, यानी कि ये कनेक्शन हमारा बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ओके है। एक बार और भी नज़दीकी से देख लीजिए कि कितना सफाई के साथ हमने काम करा हूँ। तो अगर ऐसे ही हम लगा देंगे ना तो ये शॉर्ट होने का चांसेस रहेगा। इसलिए हम क्या करेंगे, हमारे पास एक दूसरा चीज़ है ना, वो क्या है कि एक टेप, ये देखिए, इसको बोला जाता है पेपर टेप। ये पेपर टेप आपको हमारे वेबसाइट पर मिल जाएंगे, बहुत सारे मैं लाकर रखता हूँ। और अगर आपके पास आसपास कोई दुकान है ना, दुकान पर भी बहुत ही आसानी से मिल जाएंगे। तो ये पेपर टेप आपके पास रख लीजिएगा। और मैं क्या करूँगा कि सारे के सारे इंसुलेशन कर दूंगा ताकि एक का लेग दूसरे के साथ ना जुड़ जाए। तो इस काम को मैं जल्दी से कर लेता हूँ और उसके बाद हम क्या करेंगे कि आगे ये आपको देखने को मिलेंगे। देखिए हमारा इंसुलेशन का भी काम हो चुका है और ये बहुत ही बेहतरीन तरीके से काम भी कर रहा है, आपने देख लिया है। तो हमने इस इंसुलेशन को मैंने क्यों करा हूँ, इसके पीछे दो रीजन है। पहला रीजन है कि ये आपस में टकरा के शॉर्ट नहीं होगा। दूसरा रीजन ये है कि हमारा ये जो चीज़ है ना, अब हम इसके अंदर हॉट ग्लू के मदद से इसको हम यहाँ पे फिक्स करेंगे। और फिक्स करने के समय क्या होगा कि ये आपस में शॉर्ट नहीं होगा, जो लीकेज हो जाती है ना ग्लू ग्लू के वजह से, जो हॉट ग्लू होता है उसके वजह से, वो भी नहीं हो पाएगा। इसीलिए हमने इस टाइप से इसको इंसुलेशन करा हूँ। अब मैं इसको यहाँ पे फिक्स कर दूंगा। फिक्स करने से पहले एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसका जो बैक साइड है ना, ये देखिए बैक साइड, इस बैक साइड के अंदर ये वाला हिस्सा ना यहाँ पे लगेगा। तो कैसे लगेगा यहाँ पे देख लीजिए, इस प्रकार से लगेगा। और और भी आसानी के लिए मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि ये ऐसे लगा हुआ था, मतलब इस तरीके से रहेगा। और इस तरीके से रहेगा मतलब हमारा जो आईआर सेंसर है ना, ये इस साइड होना चाहिए, क्योंकि ये ऐसा हम लगाएंगे तो हम क्या करेंगे कि थोड़ा सा पहले इसके अंदर ग्लू डाल देंगे। यहाँ पे आप बहुत ही अच्छे से और ध्यान से देखिए, हमने जो सेंसर था और जो एलईडी था वो हमने हॉट ग्लू के मदद से इसके अंदर फिक्स कर दिया हूँ। और अब बढ़िया आते हैं इसको टेस्ट करके देखना कि ये वाकई में काम करता है या नहीं। इसके लिए आपको यहाँ पे इंडिकेशन देखने को मिलेंगे। अभी फिलहाल के लिए मैं इसके अंदर लाइन देता हूँ। जैसे ही लाइन दिया, अब देखिए कि यहाँ पर रेड इंडिकेटर आपको जलने के लिए देखने को मिल रहा है। अब बारी आते है इसका जो सेंसर है इसको टेस्ट करके देखना है, इसीलिए हम रिमोट के मदद से इसको मैं प्रेस करता हूँ। अब देखिए ये हमारा रेड इंडिकेटर अब ग्रीन एलईडी में कन्वर्ट हो चुका है और हमारा टीवी भी चालू हो चुका है। मतलब ये हमारा मॉडिफिकेशन का काम अब तक तो सही सलामत चल रहा है। अब हमारे पास दो काम बचा हुआ है, एक तो स्पीकर्स का कनेक्शन, दूसरा ये जो हमारा यूनिवर्सल मदरबोर्ड है उस मदरबोर्ड को कैबिनेट के अंदर फिक्स करना। ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ अभी कैबिनेट के अंदर कैसे फिक्स करना है। ये वाली बोर्ड, ये देखिए ये वाली बोर्ड कैसे कैबिनेट के अंदर फिट करना है, चलिए अब आपको दिखाता हूँ। इसके लिए अब ये समझ लीजिए कि स्पीकर्स का कनेक्शन हम कैसे करेंगे। यहाँ पे देखिए एक और यहाँ पे एक, दो स्पीकर लगा हुआ है। और हमारा ये जो मदरबोर्ड है ना, इस मदरबोर्ड के अंदर इसका जो कनेक्टर है ना, ये डायरेक्टली नहीं लगेगा। देखिए ये वाला कनेक्टर पहले से इस स्पीकर्स के साथ जुड़ा हुआ था और इसको अगर हम यहाँ पे लगाने जाएंगे ये नहीं जुड़ेगा। इसीलिए हमने क्या करा हूँ कि पहले से जो एक कनेक्टर लगा हुआ था ना, उसको हमने काट के फेंक दिया हूँ और उसके जगह पे मैंने ये वाली कनेक्टर को लगा दिया हूँ। और ये वाली कनेक्टर हमारा डायरेक्टली जो स्पीकर का कनेक्शन के लिए कनेक्टर दिया हुआ है उस पर लग जाएगा। अगर आपको ये वाली कनेक्टर चाहिए तो आप हमारे वेबसाइट से ले सकते हो। एक चीज़ मैं आपको हर एक वीडियो में बताता हूँ कि कोई भी चीज़ जब भी मैं रिपेयर करता हूँ आप लोगों के सामने वीडियो की मदद से, और उस वीडियो के अंदर या उस चीज़ को रिपेयरिंग करने के लिए जितने भी सामान को मैं इस्तेमाल करता हूँ, सारे चीज़ आपको हमारे वेबसाइट पर मिल जाएंगे, चाहे वो मैं किसी भी फील्ड का काम क्यों ना कर रहा हूँ। सारे जो पार्ट्स है, सारे जो कंपोनेंट्स है, वो सारे के सारे हम अपने वेबसाइट पर रखता हूँ, उसके बाद ही मैं काम करता हूँ। देखिए ये वाला जो कनेक्टर है ना, इसको बोला जाता है जे एस टी कनेक्टर, और ये चार वायर का है और टू एम एम पिच में आती है। तो इसको हमने लगा दिया हूँ, ये कनेक्शन हो गया हमारा ये स्पीकर्स का भी। अब बारी आती है कि इस वाली बोर्ड को फ्रेम के अंदर फिट करना है। तो फ्रेम को मैं अपने पास लेकर आ चुका हूँ, ये रहा वो फ्रेम। और फ्रेम के अंदर मदरबोर्ड को इंस्टॉल करने के लिए मैंने दो होल करके रखा हूँ, होल मतलब फूटा। यहाँ पे एक मैंने फूटा करके रखा हूँ और स्पीकर के अंदर यहाँ पे डाल कर रखा हूँ, और यहाँ पे एक होल करके रखा हूँ। टोटल दो होल यहाँ पे हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे कि इस बोर्ड को इसके अंदर अटैचमेंट करने के लिए हम कैसे अटैचमेंट करेंगे देख लीजिए। चल तो अटैचमेंट करने के लिए यहाँ पे पहले से ही मैं एक स्क्रू को डाल के रखा हूँ, ये स्क्रू को मैं खोल लेता हूँ। और अब मैं क्या करता हूँ कि ये वाली जो बोर्ड है ना, इसके अंदर लगाने से पहले मैं थोड़ा सा यहाँ पे इधर खसकाना पड़ेगा, नहीं तो ये हमारे फ्रेम के अंदर नहीं आ रहे हैं। तो चलिए ये आ गया। अब यहाँ पे देखिए इसको लगा देता हूँ मैं पहले। तो एल बी डी एस केबल को मैं खोल लेता हूँ ताकि हमें आसानी हो जाए लगाने में। ये देखिए लग गया है, और अब मैं स्क्रू को यहाँ पे लगा देता हूँ। अब यहाँ पे अच्छे से लग गया है, और एक बच रहा है कि इसको यहाँ पे हमें और एक स्क्रू डालना पड़ेगा। तो इसके लिए मैं एक स्क्रू को ले लेता हूँ। तो चलिए दोनों नट बहुत ही तेजी के साथ ये मतलब अटैचमेंट हो चुका है। आप देखिए ये बोर्ड हमारा खुलेगा नहीं, इसके अंदर से जितना भी आप कनेक्टर जितने तेजी से आप लगा लोगे, आप देखिए कि यहाँ पे हमारा सारे कनेक्टर मौजूद है। यहाँ पे हमारा हो गया यूएसबी, यहाँ पे हमारा होम थिएटर के लिए हो गया, यहाँ पे हमारा एवी के लिए हो गया, H D M I, V G A, मतलब सारे कनेक्टर यहाँ पे आपको मिल रहा है। कोई भी आपको और भी चेंजेस करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब मैं इसको इसी तरीके से अपने फ्रेम के अंदर लेकर आता हूँ और उसके बाद जो एक दो कनेक्शन बच रहा है ये भी मैं आपको करके दिखा देता हूँ, और इस टीवी को बिल्कुल फुल असेंबल करने के बाद आपको चला के भी दिखाऊंगा। तो अब हमें इसका जो पावर कॉर्ड है, इस पावर कॉर्ड को खोल लेना होगा अब, क्योंकि ये पावर कॉर्ड का कोई काम नहीं है अभी तक। अब चलिए ये हमारा जो एल बी डी एस केबल था, इस एल बी डी एस केबल को मैं लगा लेता हूँ यहाँ पे। और इस पर इसका कनेक्शन तो पहले से ही करा हुआ है, और ये जो सेंसर था ना, इस सेंसर को मैं यहाँ पे लगा देता हूँ। अब मैं इसको धीरे से यहाँ पे को फिट कर देना।
तो दोस्तों फाइनली हमारा ये टीवी मॉडिफिकेशन का काम कम्प्लीटली हो चुका है। अब बारी आते इसका फाइनल टेस्टिंग करके देखना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि पीछे इसका जो पावर कॉर्ड है ये पावर कॉर्ड लगा देंगे और उसके बाद में इसके अंदर एसी सप्लाई दे देंगे और एसी सप्लाई देने के बाद आपको इस टीवी को उल्टा करके दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे देखिए, अभी इसको स्विच को ऑन करा और जैसे ही स्विच को ऑन करा आपको यहाँ पे देखिए इसका इंडिकेशन देखने को मिल रहा है। मतलब ये हमारा टीवी अब ये चालू हो चुका है। अब मैं इसको स्टैंड बाय से रिलीज करता हूँ। जैसे हम इसको स्टैंड बाय से रिलीज करेंगे, देखिए कि हमारा टीवी के अंदर पिक्चर आ जाएंगे। ये देखिए टीवी के अंदर पिक्चर आ चुका है, लेकिन इसके अंदर जो पिक्चर है ना दोस्तों, ये पिक्चर हमें उल्टा दिखाई दे रहा है। मतलब ये भी हमारा इस साइड होना चाहिए था, लेकिन ऊपर साइड आ रहा है, मतलब उल्टा आ चुका है। लेकिन हमारा पैनल जो है ना वो उल्टा हमने नहीं लगाया हूँ, हमने पैनल को सही सलामत लगाया हूँ। अब हमें इसका सर्विस मेनू में जाके इसको चेंज करना पड़ेगा। इसके लिए हम प्रेस करेंगे इनपुट 208 और जैसे ही हमने प्रेस करा हमारा सर्विस मेनू ओपन हो चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हो। अब सर्विस मेनू ओपन होने के बाद हमें जाना पड़ेगा पैनल एडजस्ट के ऊपर। तो पैनल एडजस्ट के ऊपर चलते हैं। ये देखिए पैनल एडजस्ट आ चुका है, हम करेंगे ओके। और अब नीचे देखिए पैनल मिरर ऑन करा हुआ है, हम इसको ऑफ कर देंगे। चलिए नीचे चलते हैं और यहाँ पे ऑन करा हुआ है, हम कर दिया है ऑफ। और जैसे ही हमने ऑफ करा, यहाँ पे आ रहा था पहले, अब यहाँ पे आ चुका है। आप कर देते हैं एग्जिट। आप देखिए कि नो सिग्नल अभी सीधा हो चुका है। अब अगर हम इसको इनपुट प्रेस करेंगे, देखिए बिल्कुल एकदम सीधा हो चुका है सब कुछ। अब मैं आपको इसके अंदर पिक्चर चला के दिखाता हूं। हमने इसके अंदर अपना एंड्रॉयड बॉक्स को कनेक्ट कर दिया हूं। अब इसको इनपुट में जाके इसका इनपुट सोर्स चेंज कर देता हूं, एच डी एम आई सिलेक्ट कर लेता हूं। और जैसे ही हम इसको एच डी एम आई सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पे हमारा जो बॉक्स है ये कनेक्ट हो जाना चाहिए। यहाँ पे देखिए लाइन नहीं आया अभी तक, मतलब हमारा स्विच ऑन नहीं करा हूँ। जैसे ही हमने ऑन करा लाइन आ चुका है। अब देखिए H ninety six max four K ultra H D आ चुका है। मतलब ये हमारा टीवी 100% सक्सेसफुली कन्वर्ट हो चुका है। हमने इसके अंदर एक यूनिवर्सल मदरबोर्ड को इंस्टॉल करा इसके जगह पे। तो मुझे उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये वाली वीडियो जानकारी से भरपूर लगा है। और अगर आप इसी प्रकार के वीडियोस आगे आने वालों दिनों में भी देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट में बताइए कि अगला वीडियो आप किस टीवी के, आ, किस मॉडल के टीवी के ऊपर आप देखना चाहते हो यूनिवर्सल बोर्ड को लगाना। कमेंट जल्दी करिएगा। और अगर आपके मन में किसी भी चीज़ को लेकर कोई भी सवाल या सुझाव है वो भी आप नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा, ताकि आपका कमेंट का रिप्लाई मैं जल्दी कर सकूं और हो सके तो आपके कमेंट के ऊपर वीडियो भी बना दूं। चलिए मैं आप इसके अंदर एक यूट्यूब वीडियो चला के आपको दिखाता हूं। हालांकि मैं अपना ही वीडियो को चलाऊंगा ताकि कॉपीराइट स्ट्राइक का कोई भी खतरा ना रहे, इसलिए हम अपने वीडियोस की चला के दिखाएंगे यूट्यूब पर। तो देख लिया दोस्तों कितने शार्प हमें वीडियो नजर आ रहा है और इसी प्रकार के दोस्तों आपको आगे भी वीडियो मिलते रहेंगे। आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।